नमस्कार मेरे भाइयों और बहनों, आज की जो प्रॉब्लम आई है बहुत ही अच्छी प्रॉब्लम आई है। इंस्टाग्राम के फॉलोअर बढ़ाने के लिए हमें क्या-क्या नहीं करना चाहिए। दोस्तों मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है इंस्टाग्राम के फॉलोअर बढ़ाने के लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए, क्या हमें तरीके अपना आजमा सकते हैं। इसके लिए दो वीडियो बना रखी है, दोनों वीडियो आप मेरी देख सकते हैं, आई बटन में इनका लिंक मिल जाएगा। दोस्तों इसके अलावा किसी भी प्रकार की और कोई प्रॉब्लम है किसी भी मेरे भाई या किसी मेरी बहन को, तो आप मुझे बता सकते हैं फेसबुक इंस्टाग्राम पे, आपका भाई उस पर वीडियो ज़रूर बनाएगा। इसके अलावा और कोई हेल्प चाहिए आपके भाई की तो वो भी बता सकते हैं, आपका भाई आपकी ज़रूर हेल्प करेगा। मेरा मिशन दोस्तों आपकी प्रॉब्लम का solution करना है। अभी हम आज की प्रॉब्लम का solution देख लेते हैं। जो मेरे भाई इंस्टाग्राम पे अपने फॉलोअर को बढ़ाना चाहते हैं वो या तो गूगल के ऊपर सर्च करेंगे या फिर यूट्यूब पे सर्च करेंगे कि इंस्टाग्राम के फॉलोअर को कैसे बढ़ाएं, तो उनके सामने काफ़ी सारी वीडियो मिलेगी या आर्टिकल मिलेंगे वेबसाइट पे कि इस वेबसाइट पे जाके आप ये कीजिए, आपके फॉलोअर बढ़ जाएंगे, आपके लाइक बढ़ जाएंगे। या फिर आपको कोई एप्लीकेशन बताई जाती है यूट्यूब के अंदर कि आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए, इसके अंदर ये ये कीजिए कि आपके फॉलोअर लाइक बढ़ जाएंगे आपके। दोस्तों आपको बताना चाहूँगा ये सारे रोबोटिक जितने भी लाइक और कमेंट आते हैं या फिर फॉलोअर बढ़ते हैं, ये रोबोटिक होते हैं, ये रियल में नहीं होते और आपका नुकसान ही करते ये। जो इंस्टाग्राम वाले होते हैं उनको पता लग जाता है कि ये इस तरह से लेके आए हैं और वो धीरे धीरे आपको जो भी फॉलोअर लेके आते हैं उनको अनफॉलो कर देते हैं। दोस्तों अगर आप रियल फॉलोअर लेके आना चाहते हैं तो इसके लिए आपको परिश्रम तो करनी ही पड़ेगी, थोड़ी हार्ड वर्क करना पड़ेगा आपको। इसके लिए टिप्स दे रखी है मैंने, ये आई बटन में लिंक मिलेगा, वहाँ पे जाके उनको चेक कर लीजिएगा वीडियो को। काफ़ी सारी अच्छी वीडियो है और मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूँ आपके फॉलोअर बढ़ने की, आपके फॉलोअर हंड्रेड परसेंट बढ़ेंगे, वो भी रियल वाले आपके फॉलोअर बनेंगे। क्योंकि दोस्तों वेबसाइट और जो एप्लीकेशन होती है वो रोबोटिक फॉलोअर आपके बढ़ाते हैं, वो रियल वाले नहीं होते हैं। तो आप उसके चक्कर में मत पड़िएगा, अदरवाइज़ आपकी जो इंस्टाग्राम की आईडी है वो भी ब्लॉक कर दी जाएगी इंस्टाग्राम की तरफ से। और दोस्तों I hope दोस्तों आपको इसकी जानकारी मिल गई होगी कि आपको फॉलोअर बढ़ाने के लिए क्या नहीं करना चाहिए। अगर आपको ये बात समझ में आ गई है या आपको कुछ भी बात समझ में नहीं आई है तो आप आपके भाई को बता सकते हैं इंस्टाग्राम पे जाके या फेसबुक पे जाके। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। आपको लगता है ये जानकारी आपके दोस्तों के काम आ सकती है तो सभी आपके दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए ताकि उनकी मदद हो जाए। और दोस्तों इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम है आपको, आ, किसी भी मेरी बहन को या किसी मेरे भाई को, तो आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पे जाके बता सकते हैं, आपका भाई आपकी प्रॉब्लम को ज़रूर सोल्व करेगा। दोस्तों मैं मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में एक नई प्रॉब्लम को लेके, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।